Hello everyone, NEET 2024 की जो स्टेट की काउंसलिंग हो रही है उसमें Uttar Pradesh का schedule आ चुका है और यूपी के स्टेट की काउंसलिंग की अगर हम बात करें कि डिटेल schedule कब से शुरू हो रहा है, तो अभी आप देख रहे हैं जो यूपी स्टेट की काउंसलिंग है। नोटिफिकेशन है 9 अगस्त 2024 का और यहाँ पर जो ऑनलाइन registration होगा और उसके बाद जो चॉइस फिलिंग होगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही ये schedule रिलीज किया गया है। D G M E dot U P dot G O V dot in की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ऑनलाइन registration और अपलोडिंग डॉक्यूमेंट जो है वो स्टार्ट होगा 20 अगस्त से और ये 4 दिन के लिए चलेगा। इसके बाद date of deposition of security deposit यानी सिक्योरिटी मनी जो है वो स्टार्ट होगा 20 अगस्त से और 24 अगस्त तक ये भी चलेगा। 5 दिन का यहाँ पर टाइम दिया गया है। registration की डेट जो है वो 20 अगस्त से लेके 24 अगस्त तक है। डेट ऑफ मेरिट लिस्ट यानी जो स्टेट की जो मेरिट लिस्ट है वो जारी होगी 24 अगस्त को। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगा 24 से 29 अगस्त और अलॉटमेंट होगा, जो रिजल्ट आएगा वो डिक्लेयर किया जाएगा 30 अगस्त को। और इसके साथ जब रिपोर्टिंग की बात आती है कि रिपोर्टिंग कब से कब तक होगी, तो 31 अगस्त से लेके 5 सितंबर तक 6 दिन का टाइम दिया गया है रिपोर्टिंग के लिए। काउंसलिंग स्टार्ट होगी 20 तारीख से। डॉक्यूमेंट्स में अगर हम ऑनलाइन बात करें कि registration के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, तो उसमें आपको सिर्फ क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की जो मार्कशीट है, डोमिसाइल जिनके लिए मैंडेटरी है उनको डोमिसाइल देना पड़ेगा और जिनके लिए, अ, जो डोमिसाइल के क्लॉज में नहीं आते उनको डोमिसाइल देना नहीं पड़ेगा। कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो रिजर्व, अ, कैटेगरी से आते हैं या फिर सब कैटेगरी से आते हैं। बाकी इसके अलावा आपको ऑनलाइन कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो आपका जब अलॉटमेंट हो जाएगा तो उसके बाद नोडल सेंटर पर या फिर कॉलेज में एडमिशन के टाइम पर लगेगा, गवर्नमेंट और Private Medical Colleges में। डिटेल्ड में इंस्ट्रक्शन पहले से ही रिलीज किया जा चुका है यूपी काउंसलिंग अथॉरिटी की ओर से। अगर हम ये बात करें कि cut off क्या रहेगा, तो फिर यूपी के बारे में Medica Wing की ओर से ऑलरेडी एक वीडियो अपलोडेड है, आप वीडियोस के सेक्शन में जाके उसको चेक कर सकते हैं। Stay tuned with us. Thank you for watching Medica Wing. Thanks a lot.